Hello friends, welcome back to my channel. आज हम वीडियो में invisible piping, जिसे हमें underground piping भी कहते हैं, वही हम कैसे तैयार करेंगे देखेंगे। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये मैंने डेढ़ इंच चौड़ा तिरछे में कपड़ा काट के रखा है। जैसे ओरेब में काटते हैं हमारा पाइपिंग लगाने के, ऐसे ही कपड़ा मैंने काट के रखी है और दो चार कपड़े काट के मैंने उसको जॉइंट कर लिया है। अभी ये देखिए, ये हमारा ये जो पार्ट लगा हुआ है, इसको बस हमें क्या करना है, एक पेचकस से हमें थोड़ा सा तिरछा करना है और कुछ नहीं। और मैंने इसको पहले से ही तिरछा करके रखा है, इससे हम पहले Dori piping तैयार करेंगे। तो देखिए, ये डोरी मैंने लगा दिया है और यहाँ से हमें सिलाई करनी है। और ऐसे हाथ से हम साइज करते जाएंगे और देखिए थोड़ा दूर करने के बाद हम ऊपर से थोड़ा-थोड़ा हमें खींचेंगे और फिर हम इसको पूरा सिलाई करेंगे। देखिए, ऐसे एक हाथ से साइज करते जाएंगे और एक हाथ से ऊपर से हम खींच रहे। हमें कोई भी फुटपाट हम चेंज नहीं किया है, इसी से हम, हम बना रहे हैं कैसे। देखिए हमारा डोरी कितना अच्छा बन रहा है ये पाइपिंग। तो इसी तरह से हम पूरा तैयार कर लेंगे। देखिए अभी साइड से हमें थोड़ा-थोड़ा कपड़ा कट कर देंगे, थोड़ा इसको हम एक ही बराबर में कर लेंगे। और ये हमारा स्लिप का कपड़ा, तो ये हमारा अस्तर कपड़ा। तो हमें यहाँ पे देखिए, ये जो आर्म होल साइड के में जो हमारा कट लगा हुआ है, इसलिए हमने इसका अलग निशान हमने लगा के रखा है। अभी हमारा जो मेन कपड़ा है स्लीव का, तो इसको रखेंगे और ये डोरी को हम इस तरह से सीधा सिलाई ऐसे लगा देंगे। देखिए मैं अब सिलाई करके आपको दिखाती हूँ। ऐसे सीधा में हमें एक सिलाई लगानी है। आप कितने अच्छी तरह से इसको आप इसका Underground piping आप लगा सकते हैं और इसका कपड़ा कोई कुछ बाहर को हमें दिखाई नहीं देगा। तो ये आप इसी प्रोसेस से आप गले पे भी पाइपिंग तैयार कर सकते हैं। देखिए यहाँ तक मैंने सिलाई कर दिया। अभी जो एक्स्ट्रा पाइपिंग है वो उसको कटिंग कर दूंगी। फिर इसके ऊपर देखिए ये जो लाइनिंग का कपड़ा है और ये जो निशान मैंने लगाया इस, इस साइड को मैंने एक बार इधर को लगाई और दूसरी बार जब मैं पाइपिंग लगाने के बाद उधर साइड लगाऊंगी। देखिए इसके बाद हम इसको पलट के दिखाऊंगी। ये जो हमें सिलाई का जो निशान दिखाई दे रहा है, हम इसी के ऊपर सिलाई करेंगे। तो उस सिलाई हम बाहर नहीं लगाएंगे, बाहर लगाने से हमारा फिनिशिंग अच्छा नहीं आएगा। तो ये सिलाई के ऊपर ही हमें अस्तर कपड़ा नीचे रख के हमें सिलाई करनी है। देखिए ये सिलाई लगाने के बीच इसको पलट के मैं दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारा पाइपिंग लग गया है। आप चाहे तो इसको ऐसे हाथ से फिनिशिंग करके आप यहाँ पे और एक सिलाई लगा सकते हैं। यहाँ पे आप सीधा में एक सिलाई लगा।